बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि सर मज़ा नहीं आ रहा है जीवन में, बड़ा निराश हो चुका हूँ, ये मन करता है वो मन करता है करने का। मैं बार बार सबसे यही कहता हूँ कि ये जीवन है, कोई मोबाइल नहीं है कि मज़ा नहीं आ रहा चलाने में दूसरा फ़ोन ले लेंगे। इसको बर्बाद करने का आप सोच भी कैसे सकते हैं? ये बहुत महत्वपूर्ण है। आप अगर रोड से गुजर रहे हैं और देखते हैं किसी की बीएमडब्ल्यू गाड़ी खड़ी है और उस बीएमडब्ल्यू गाड़ी में पूरा धूल मिट्टी लगा हुआ है, आप क्या सोचते हैं कितना गिरा हुआ इंसान है, इतनी अच्छी गाड़ी मिली और उसको महत्व नहीं कर रहा है, उसको ऐसे ही गंदा छोड़ दिया है, कम से कम एक कपड़ा तो मार देता। और आप अपने जीवन के साथ क्या कर रहे हैं कि जीवन बीएमडब्ल्यू गाड़ी से करोड़ों गुना बड़ा है। अगर हिंदू माइथोलॉजी की बात करें तो चौरासी हजार जीवन के बाद ये जीवन मिलता है। ये ऐसा नहीं है कि आज फिर कल चले गए, यहाँ चले गए, नया जीवन तो पुराना जीवन। इसके महत्व को समझिए और इस जीवन में हम सब कुछ पा सकते हैं। जिसने भी इस संसार का निर्माण किया है उसने हर चीज को पाने के लिए थोड़ा सा स्ट्रगल बनाया है और हम लोग उसी के पहले सरेंडर कर देते हैं। हम लोग हमेशा अपना एक कंफर्ट जोन, जो शब्द है जिससे मुझे बिल्कुल नफरत है, क्योंकि इस कंफर्ट जोन के कारण मैंने अपने जीवन का 12 साल खराब किया। और हम लोग खुद अपना एक कॉन्सेप्ट बना लेते हैं, अपनी एक थ्योरी बना लेते हैं कि सफलता हमारे बस की नहीं है, जो लोग सफल हो रहे हैं वो अलग हैं। ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कोई परिभाषा नहीं है। क्रिकेट की बात कीजिए तो महेंद्र सिंह धोनी क्या अंडर 19 में सेलेक्ट हुए थे? क्या रणजी ट्रॉफी के लिए वो सेलेक्ट हुए थे? दिलीप ट्रॉफी में सेलेक्ट हुए थे, उनकी फ्लाइट छूट जाती है। और उसके बाद उन्होंने अपनी मेहनत से प्रूव करके दिखाया है कि वो भारत के सबसे सफल कप्तान बने। तो ऐसा कुछ नहीं है, जिन्होंने जो अंडर 19 खेले हो सकता है उनको आगे खेलने का मौका नहीं मिला क्योंकि उस दिन उनका हौसला खत्म हो गया होगा। इसलिए अपने जीवन में हौसला नहीं खत्म कीजिए, निराशा नहीं कीजिए। मुझे मैसेज पढ़ के गुस्सा आता है जब लोग मैसेज करते हैं कि सर मन कर रहा है जीवन खत्म कर दें। अरे अरे भाई, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जीवन है। कुछ नहीं समझ में आ रहा है, बिल्कुल ब्लैंक है, उठिए, जाइए एक घंटा वॉक करके आइए, किसी पार्क में जाइए वॉक करके आइए, जाइए एक कप चाय बना के पीजिए, थोड़ा सा नहाइए, थोड़ा सा हनुमान चालीसा सुनिए, बहुत एनर्जी आती है उससे। 10 मिनट सोचिए कि आप जिस रास्ते पे जा रहे हैं वो कहाँ पहुंचेगा। और ऐसा कुछ भी नहीं है, जब भी आप कोई नई शुरुआत करते हैं, जब भी आप कोई पहला कदम उठाते हैं तो सब कुछ सबसे कठिन होता है। जब आप पटना से दिल्ली के लिए ट्रेन पे बैठते हैं तो क्या दिल्ली दिखना शुरू हो जाता है? नहीं, आप उस ट्रेन पे, उस ड्राइवर पे ट्रस्ट करते हैं कि हाँ ये दिल्ली ही जाएगा। क्या हर एक घंटे बाद आप चेक करते हैं कि अरे दिल्ली नहीं दिख रहा है, दिल्ली नहीं पहुंचा है?
कभी नहीं करते ना। वैसे ही हम लोग जब तैयारी या किसी भी चीज़ की में उतरते हैं, डे वन से अपने आप को चेक करना शुरू कर देते हैं कि यार नहीं मेरे बस का नहीं है, मेरे बस का नहीं है। अपने आप पे ट्रस्ट कीजिए। जैसे उस ट्रेन के ड्राइवर पे आप ट्रस्ट करके आराम से सो जाते हैं रात में, कि रात भर उठे रहते हैं कि कहीं गलत पटरी पे तो नहीं ले जा रहा है, कहाँ पहुँचे नहीं पहुँचे। वैसे ही उस अपने आप पे ट्रस्ट कीजिए। वो लाइन मैं बार बार रिपीट करता हूं कि सभी को छोड़कर, सभी को छोड़कर खुद पे भरोसा कर लिया मैंने, वो मैं जो मुझ में मरने को था उसे जिंदा कर लिया मैंने। मैं बोलता हूं कि मेरे अंदर थोड़ा सा ईगो है। मैं इसलिए भी अपने अंदर ईगो पालता हूं क्योंकि मुझे लगता है कि मैं आज जहां हूं वो मेरा ईगो लेके आया है। क्योंकि अगर हर चीज़ आप बर्दाश्त करना सीख जाएंगे ना, हर चीज़ आप सहना सीख जाएंगे ना, सहन शक्ति नहीं बढ़ानी है, शक्ति बढ़ानी है अपने। हर चीज़ को नहीं बर्दाश्त करना है। बुरा लगना चाहिए कोई चीज़, कोई आज बेइज्जत करे तो बुरा लगना चाहिए, अंदर से दिल रोना चाहिए, तब जाके आपको आप जाकिएगा कि नहीं मुझे इस रास्ते से निकलना है, यहाँ से बाहर निकलना है, इस दलदल से बाहर निकलना है। और सब चीज़ बर्दाश्त करते रहेंगे, वो गाली भी दे के चले जाए और बुरा नहीं लगे, कोई जलील करके चले जाए बुरा नहीं लगे, एक कोई ढंग का फ़ोन नहीं खरीद पा रहे हैं, घर नहीं खरीद पा रहे हैं, गाड़ी नहीं खरीद पा रहे हैं और बुरा नहीं लगे, तो उससे अच्छा है क्यों मुर्दा बन के जीना है। अरे बुरा लगने दीजिए, बुरा लगिए। और मैं मैं गारंटी से एक बात कहता हूं कि इन सब चीज़ों से बाहर आने का एक ही रास्ता है, मेहनत। सिर्फ मेहनत करके देखिए एक बार। रॉकेट को जब पृथ्वी के लिमिट से बाहर निकलना होता है तो सबसे ज़्यादा उसको स्पीड लाना पड़ता है, एस्केप वेलोसिटी बोलते हैं उसको। वही एस्केप वेलोसिटी एक बार लाना पड़ेगा, उसके बाद चीज़ें आसान हो जाएंगी। ऐसा नहीं है कि पूरी ज़िंदगी स्ट्रगल करना है, पूरी ज़िंदगी स्ट्रगल नहीं करना है। एक बार मेहनत करके देखिए, देखिए कैसे चीज़ें आसान होती जाती हैं। और ट्रस्ट कीजिए। एक जानवर है अफ्रीकन इम्पाला, वो तीन मीटर तक की ऊंचाई जंप कर सकता है एक बार में, जो कि सबसे हाईएस्ट जंप होता है किसी भी जानवर के द्वारा। लेकिन जब उसको चिड़ियाघर में रखा जाता है तो वो एक मीटर का भी दीवार नहीं जंप कर पाता। जब तीन मीटर का दीवार बना देंगे तो बाहर से पब्लिक देख नहीं पाएगी, तो एक मीटर का दीवार बनाया गया और कभी भी इम्फाला जंप नहीं कर पाया उसको। तो बड़ा आश्चर्य हुआ सबको कि ऐसा क्यों होता है। तब पाया गया कि जब तक उसको सामने नहीं दिखता है कोई चीज़, वो जंप करने के प्रयास ही नहीं करता है। समझिए, अगर रोड अगर दूर तक खेत है तो तीन मीटर जंप करके निकल जाएगा, लेकिन सामने अगर दीवार आ जाएगा तो जंप नहीं करता है। हमारे साथ भी वही है, हमारे अंदर क्षमताएं हैं, लेकिन एक दीवार आ जाती है हमारे, वो दीवार है आलस की दीवार, और उस दीवार के आके हम देख ही नहीं पाते हैं।
आप जीवन में कुछ भी करना चाहते हैं, आप एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, आप बिजनेस करना चाहते हैं, आप कुछ भी करना चाहते हैं, कदम, पहला कदम सबसे कठिन है, कदम बढ़ाइए, अपने आप पे भरोसा रखिए, आप सफल हो जाइएगा। जब मैं इस तैयारी में आया था तो 100 में से निन्यानवे दशमलव नाइन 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 परसेंट लोगों ने कहा कि बेवकूफ़ हो क्या, इस उम्र में, मैं 34 साल का था उस वक्त, इस उम्र में तुम तैयारी करोगे, अब वाइफ है, बच्चा होने वाला था मेरा, कि अब इन चीज़ों पर, पारिवारिक चीज़ों पर ध्यान दो, हर चीज़ का एक समय होता है। अरे समय की परिभाषा किसने बनाई कि हर चीज़ का एक समय होता है? किसी ने नहीं बनाया ना। और उन सब की बात अगर मैंने सुन लिया होता तो नहीं तैयारी में आता। लेकिन मुझे कुछ चीज़ें बहुत बुरी लगी थी जो मेरे अंदर तक झकझोर के रख दिया था। मैंने सोचा कि नहीं, अब अगर तैयारी में नहीं उतरा, अब अगर अपने आप को प्रूव नहीं किया तो ये जीवन बेकार है, अगला जीवन नहीं मिलेगा आपको चीज़ों को अच्छा करने के लिए। एक बड़ा अच्छा जोक है कि दो बच्चे थे टेंथ में, लगभग चार पाँच साल से फेल कर रहे थे। तो एक ने बोला यार बड़ा मुश्किल है कि अब नया जीवन हो मिल में ही हम लोग अच्छा करेंगे। दूसरा बोला ना ना भाई बड़ा मुश्किल है, अभी तो कैसे भी पार करके नौवां तक पहुंच गए हैं, फिर उसमें नौवां तक करना पड़ेगा, इसलिए इसी बार मेहनत कर लो। तो ये जोक है, लेकिन सच्चाई भी यही है कि ऐसा कुछ नहीं है कि बाद में सब कुछ अच्छा हो जाएगा, एक रात सोइएगा, बादल गरजेगा, बिजली चमकेगी, लॉटरी लग जाएगा, करोड़ रुपए रखा हुआ बैग मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। सब कर्ज इसी जीवन में उतारना है, सारा चीज यहीं भोगना है। मेरी उम्र उतनी नहीं है, मैं अभी, मेरा बर्थडे अभी सितंबर में ही था और मैंने फोर्टी टू ईयर कंप्लीट कर लिया अपना। और मैं यही कहना चाहता हूँ, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, कम ही एक्सपीरियंस है, लेकिन इसमें यही कहना चाहता हूँ कि सारा कर्ज यहीं उतारना है। जो भी इस जीवन में आप आराम कर रहे हैं ना, सब यहीं भोगना है। इसीलिए आराम को छोड़िए, पहला कदम बढ़ाइए, मेहनत करना शुरू कीजिए। कैसे मेहनत करना है, क्या मेहनत करना है, वो सब कुछ दिखता चला जाएगा। पहले आप हिम्मत लाइए अपने अंदर कि मैं इस चीज़ को अचीव कर सकता हूँ। सबसे पहले हमारा दिमाग अचीव करता है किसी चीज़ को, फिर हम लोग परफॉर्म करते हैं। अगर कोई भी बीपीएससी की तैयारी करो, कि मैंने बीपीएससी क्वालिफाई किया है तो मेरा वही है कि अगर कोई बीपीएससी की तैयारी करना चाहता है जीरो से आज के डेट में भी, तो मैंने वीडियो बनाया हुआ है, मैं लिंक में डाल दूंगा। एक हिस्ट्री का वीडियो है उसको देखिए, एक ज्योग्राफी का वीडियो है उसको देखिए पहले दिन, और अपने आप आपको समझ में आने लगेगा। पहला कदम रखिएगा, दूसरा कदम रखिएगा, तीसरा कदम रखिएगा, और उसके बाद अपनी स्पीड, स्पीड को तेज कीजिए। हर सफलता आप पा सकते हैं। लेकिन हम लोग अगर पहला कदम रखने से पहले ही इतना ज़्यादा सोचने लगेंगे कि सफल होंगे कि नहीं होंगे, कोई गारंटी कार्ड देगा क्या आपको? कोई गारंटी कार्ड नहीं देगा। और मैं बार बार इस चीज़ को हजार बार रिपीट कर चुका हूं कि एक बार सफल होकर देखिए, नया जन्म होता है आपका।
सही बात है, बिल्कुल नया जन्म होता है, आप सातवें आसमान पे होते हैं, पूरा समाज, पूरा दुनिया, पूरे रिलेटिव, पूरे सब लोग, जनप्रतिनिधि, एमपी, एमएलए, सब आपको ऑनर देते हैं, रिस्पेक्ट देते हैं। सिर्फ पढ़ाई से, ये सिर्फ पढ़ाई से अचीव होता है। कोई शॉर्टकट ट्रिक नहीं है सफलता के लिए। अगर कहीं कोई बताता हो शॉर्टकट ट्रिक तो मुझे ही बताइएगा, क्योंकि 12-13 साल मैंने इसी चक्कर में, शॉर्टकट के चक्कर में ही ख़राब कर दिया अपना। और दिमाग में एक चीज़ भर गया था कि नहीं, पूत के पाँव पलने में दिखते हैं, मेरे नहीं दिखे हैं, अब मैं नहीं कुछ कर पाऊँगा। मैं आज भी उस चीज़ को thanks कहता हूँ कि जिस चीज़ ने मेरे अंदर तक झकझोर के रख दिया कि नहीं यार राहुल, इतना नहीं गिरना है। मैं अक्सर लोगों को ये समझाता हूँ कि आपके जीवन में कठिनाइयाँ आ रही हैं, मुसीबतें आ रही हैं, तो आपको भगवान को thanks कहना चाहिए कि कम से कम आपको, आपने सोचने का तो मौका मिला। नहीं तो नेटफ्लिक्स और हॉटस्टार देख के ही आप हर दिन शाम गुजार दीजिएगा, रोज वहाँ कुछ ना कुछ नया वेब सीरीज आ रहा है और बाकी समय आपको डेढ़ जी बी, एक जी बी डेटा फ्री है आपको इंस्टाग्राम और फेसबुक और यूट्यूब की रील देखने के लिए। कुछ मुसीबत भगवान देते हैं तो धन्यवाद कहिए कि मुझे मुसीबत दिया है, इसीलिए मैंने दूसरी तरफ देखना शुरू किया। और जब दूसरी तरफ देखिएगा तो रास्ते कई मिलेंगे और किसी भी रास्ते पर चल के आप सफल हो सकते हैं। सिर्फ मेहनत करना पड़ेगा, सिर्फ मेहनत करना पड़ेगा और सिर्फ मेहनत करना पड़ेगा। बस जाते जाते एक लाइन ये कहना चाहता हूं कि कुछ इस कदर निभाओ अपने किरदार को, कुछ इस कदर निभाओ अपने किरदार को कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहें। तो कुछ ऐसा कीजिए कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजते रहें। धन्यवाद।